यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है 202 दिन परमेश्वर की सेवा सिध स्वतंतरता है 18 वर्ष की उम्र में Billy Nolan मर्चंट नेवी से भाग गए 35 वर्ष की उम्र तक वह एक शराबी थे 20 वर्ष तक हेच्टीवी के बाहर बैटकर शराब पीते थे और भीक मांगते थे 13 माई 1990 को उन्होंने दरपण में देखा और कहा तुम वह Billy Nolan नहीं हो जिसे मैं जानता था अपने भाव को इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने ईश्यो मसी को अपने जीवन में बुलाया और उनके साथ वाचा बांदी कि वह फिर शराब नहीं पियेंगे उस दिन से उन्होंने एक बुंद भी नहीं छोई उनका जीवन बदल गया वह मसी के प्रेम और आनद को दर्शाते हैं मैंने एक बार उनसे कहा बिली आप खुश नजर आते हैं उन्होंने जवाब दिया मैं खुश हूँ क्योंकि मैं स्वतंत्र हूँ जीवन एक भूल भुलेया की तरह है और इश्यो मसी के द्वारा मैंने बाहर निकलने का रास्ता ढून लिया है सेंट अगस्टिन ने लिखा कि परमेश्वर वह स्वामी है जिसकी सेवा करना सिध्ध स्वतंत्रता है यहाँ एक बड़ा विरोधा भास है बहुत से लोग सूचते हैं कि यदि वे परमेश्वर की सेवा करेंगे तो वे अपनी स्वतंत्रता को खो देंगे असल में यह बहुत ही विपरीत है असल में अपने आप के लिए जीवन एक प्रकार का दासत्व है आत्मा के नए तरीके से परमेशुर की सेवा करना रोमियो साथ का छे सिद्ध सोतंतरता को प्राप्त करने का रास्ता है बजन सहिता 88 का 1 से 9 परमेशुर को पुकारिये यह बजन वैसी ही एक स्थिती का वरनन करता है जिसमें बिली नौलन ने अपने आपको पाया था तुने मेरे पहचान वालों को मुझसे दूर किया है और मुझको उनकी दृष्टी में गिनोना किया है मैं बंदी हूँ और निकल नहीं सकता बजन सहिता की लेखक बड़े कश्ट से गुजर रहे हैं उनकी आत्मा परिशानी से भरी हुई है वह सोचते हैं कि वह मरने वाले है मेरा प्राण अधोलोक के निकट पहुचा है मैं कबर में पढ़ने वालों में गिना गया हूँ वह अंधेरे और गहरे स्थान में है बलहीन मैं बंदी हूँ और निकल नहीं सकता उन्होंने अपने नजदी की मित्रों की सहायता भी खो दी है केवल परमेश्वर हमें बचा सकते हैं परमेश्वर आप मेरे आखरी मौका हैं जैसा कि बिली नौलन ने कहा वह परमेश्वर से पुकारते हैं कि उन्हें बचाएं आपके स्थिती चाहे कितने ही बुरी हो, स्वतंतृता के लिए परमेश्वर को पुकारिए हे मेरे उधार करता परमेश्वर यह हुआ, मैं दिन को और रात को तेरे आगे चिल्लाता आया हूँ मेरी प्रार्थना तुझ तक पहुँचे, मेरे चिल्लाने की और कान लगा है जिसमें वो रेल की पट्री से उतर चुके हैं, वह चिल्ला रहे हैं, मैं स्वतंत्र हूँ आखिरकार मैं स्वतंत्र हूँ, मैं पट्री से उतर चुका हूँ और मैं स्वतंत्र हूँ निशित ही वास्तविक्ता यह है कि Thomas स्वतंत्र से कहीं अधिक हैं जब उनके पहिये रेल पर हैं और वह उस रेखा में काम कर रहे हैं जिसमें काम करने के लिए इसे बनाया गया है हमारे साथ यही है शायद से हम कल्पना करें कि हम स्वतंत्र हैं यदि कोई दूसरा हमें नहीं बता रहा है कि क्या करना है लेकिन यहाँ एक धोका है क्योंकि हम अपने आपको पाप का दास पाते हैं इसका अंत मृत्यू है ऐसा कहा जाता है कि केवल एक मात्र व्यायाम जो कुछ लोग करते हैं वहाँ है गलत निश्कर्ष पर कूदना प्रेरित पॉलूस चिंता करते हैं कि उनकी पत्रियों को पढ़ने वाले गलत निश्कर्ष पर पहुँच जाएंगे कि शायद से कुछ लोग विवाद करें कि अनुगरह पाप से बचकर निकलने का एक बहाना नहीं है दो कारणों की वज़े से पाप करते रहना बेतु की बात होगी मसीहों के रूप में हमारे नए प्रभू है अब हम ऐसे परमेश्वर की सेवा करते हैं जिनकी आग्याएं आपको मुक्त करती हैं ताकि आप उनके स्वत्नतरता में जीएं इसे पसंद करें या नहीं हम सभी किसी न किसी चीज के दास हैं पाप एक प्रकार का दासत्यु है जो केवल आत्मिक बंधनों और मृत्यु को लाता है लेकिन परमेश्वर की सेवा करना सिद्ध स्वत्नतरता को लाता है क्योंकि परमेश्वर का वर्दान हमारे प्रभू इश के विरुद्ध जा रहे हैं जो है हमें सचा जीवन अनंत जीवन देना जब आपकी परिक्षा होती है तब याद रखिए कि आपको हार नहीं माननी है अब आप पाप के एक दास नहीं है आप ना कहने के लिए स्वतंत्र है आग्याकारिता के प्रतिफल को भी याद रखिए परमेश्वर की सेवा करने में जो प्रतिफल आपको मिलता है वह पवित्रता लाता है और इसका परिणाम अनंत जीवन है नमबर दो एक नया प्रेम पाप करते रहना बेतु की बात है क्योंकि नए प्रभु के साथ-साथ हमारे पास एक नया प्रेम भी है इसे समझाने के ल मसीहियों के रूप में हम नियम के लिए मर गए है हमारा पुराना प्रेम नियम था लेकिन मसी के रूप में अब हम पाप के बंदन में नहीं है अब हम अपने नये प्रेम इश्यों के साथ बंद सकते हैं जैसे की एक महिला जिसका पती मर चुका है वह एक नये प्रेम से वि अपने नए प्रेम इशु से जुड़कर आप आत्मा के नियम से सेवा करते हैं और ना की लिखे गए पुराने नियम से, किन्तु जैसा की हम कल देखेंगे, पॉलूस उस चल रही लडाई के विशय में सापेक्षिक जो लडाई हम पाप के साथ करते हैं। मेरे प्रभू और मेरे प्रेम में आपकी सेवा करना चाहता हूँ। पुराने नियम होशे तीन का एक से पांच के पंदरा तक परमेश्वर की सतुंतरता को खोजें। टिम केलर नियू यॉक के लोगों के विशय में बताते हैं कि उन्हें पाप को समझने में कठिनाई होती है। लेकिन किसी चीज को बहुत प्रेम करना मूर्ति पूजा उनके उलेक से कहीं बढ़कर है। हमारा सबसे उंचा प्रेम है जिसकी हम सेवा और राधना करते हैं। पुराने नियम का यह लेखांच उस सिध्धान्त का एक उधारन देता है जिसे पॉलूस ने रोमियो की पुस्तक में समझाया कि जो पाप करते हैं वह पाप के दास हैं और अपने जीवन को खराब कर लेंगे। परमेश्वर अपने लोगों से प्रेम करते हैं। भविश्वक्ता होश्य को अपनी पतनी के लिए उनके प्रेम के द्वारा इस बात का एक चित्रित रूप प्रदान करने के लिए बुलाया गया है। इस तथी के बावजूद उनकी पतनी ने विविचार किया है। अब जाकर एक SS3 से प्रीती कर, जो विविचारनी होने पर भी अपने प्रीय की प्यारी हो, क्योंकि उसी भांती यदि पी इसराइल पराय देवतां की और फिरे और दाख की टिकियों से प्रीती रखे, तब भी यहोवा उनसे प्रीती रखता है। होशे परमेश्वर के वचन को सुनाते हैं, इस देश में न तो कुछ सच्चाई है, न कुछ करुणा और न कुछ परमेश्वर का ग्यान ही है, यहां श्राब देने, जूट बोलने, वद करने, चुराने और विविचार करने को छोड़ कुछ नहीं होता, लोग विविचार औ वैसे ही वे मेरे विरुद पाप करते गए, मैं उनके वैभव के बदले उनका अनादर करूँगा, वे मेरी प्रजा की पाप बलियों को खाते हैं और प्रजा के पापी होने की लालसा करते हैं, इसलिए जो प्रजा की दशा होगी, वही याजक की भी होगी, उनके पाप से स वैश्यागमन और दाखमदू और ताजा दाखमदू ये तीनों बुद्धी को भरष्ट करते हैं, मेरी प्रजा के लोग काठ के पुतले से प्रश्न करते हैं, वे मूर्तों के संगी हो गए हैं, जब दाखमदू पी चुकते हैं, तब वैश्यागमन में लग जाते हैं, पर आतानी ताकत ने उन्हें जकड लिया हो क्योंकि छिनाला करने वाली आत्मा उनमें रहती है और वे यहवा को नहीं जानते हैं वह उनसे दूर हो गए हैं लेकिन परमेश्वर इसलिए दूर हो गए कि लोग उनके पास आ जाएं वापस आने का अर्थ है अपनी गलती को मानना और परमेश्वर को खोजने का प्रयास करना जब वे संकट में पढ़ेंगे तब जी लगा कर मुझे ढूंडने लगेंगे आप परमेश्वर को किस तरह से खोजते हैं जोईसमेर लिखती हैं एक तरीका है उनके बारे में सोचना और ध्यान देना कि किन चीजों से उन्हें अंतर पड़ता है और कुछ स्थितियों के बारे में वे क्या कहते हैं जब हम उन्हें खोज लेते हैं तब हम अपनी परिशानियों के लिए उनके उत्तर के विशय में बहुत कुछ पा लेते हैं हम आनंद, शांती, प्रेम, बुध्धी और बाकी दूसरी चीजों को भी पा लेते हैं जिनकी हमें अपने जीवन में आवशकता है मुझे आपको चिताने दीजिए कि आज अपने जीवन के हर शेत्र में उन्हें खोजिए परमेश्वर मैं आज आपको खोचता हूँ, मैं आपके पास उन सभी परिशानियों को लाता हूँ, जिनका मैं सामना कर रहा हूँ क्रपया मुझे दिखाईए कि आप मुझसे क्या करवाना चाहते हैं, मुझे बुद्धी दीजिए, पूरे हृदे से आपकी सेवा करने में, सिध्ध स्वतंतिरता को प्राप्त करने में, आज मेरी सहायता कीजिए रोमियो चे का तेईज, लेकिन परमेशर का उपहार हमारे प्रभु ईश्यमसी में अनन्त जीवन हैं, लोगों के लिए उपहार करीदने में मुझे थोड़ा थनाव मैसूस होता है, मैं अक्सर लोगों की दयालुता, उदार्ता और सोच से प्रबावित हो जाती हूँ, यह बुलाया नहीं जा सकता है, यह सबसे बहुमूल्य उपहार है, इसे पाने के लिए एक बड़े बलिदान की अवश्यक्ता है, यह सरवदा बना रहेगा और हर तरह से सिद्ध रहेगा, आज का वचन, क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यों है, परंतु परमेशर का व